Salman Khan के फैन बहुत खुश हो गए तुम आज, क्योंकि salman khan आपको दिवाली में भी दिखाई देंगे, क्रिसमस में भी दिखाई देंगे एंड ईद 2025 में दिखाई देंगे। समझ रहे हो? कहां सोच रहे थे 24 में salman भाई नहीं आएंगे, लेकिन salman भाई दो बार आएंगे और दो बार जो आएंगे बाप लेवल खतरनाक एंट्री के साथ आएंगे, जिससे थिएटर स्टेडियम में तब्दील होगा। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे भाइयों को सलाम, मैं हूं आपका दोस्त ashu smooth khan। यार क्या यार क्या क्या सरप्राइज मिल रही है। बेबी जॉन की शूटिंग salman भाई स्टार्ट करने वाले हैं। 3 दिन का कैमियो है जिसको खुद डायरेक्ट करने वाले हैं एटली, और जिसको लेकर salman khan के फैंस में एक्साइटमेंट तब से है जब जवान देखी तो वो लोग सोच रहे थे एटली जो salman को प्रेजेंट करेंगे किस तरीके से करेंगे, तो उसकी छोटी सी झलक बेबी जॉन में आपको देखने को मिलेगी। जो एटली डायरेक्ट करके salman khan को प्रेजेंट करेंगे वो 5 मिनट के सीन बोला जा रहा है। इसमें salman का इंस्पेक्टर कैरेक्टर होगा, बहुत ही चुलबुला कैरेक्टर होगा, जिसमें मजाक भी होगी, मस्ती भी होगी और एक्शन मास बाप लेवल का होगा। उस 5 मिनट के सीन में salman khan वरुण धवन के साथ वो माहौल बना देंगे कि थिएटर स्टेडियम बनेगा और गवाही देगा इस कैमियो की कि जो salman khan को एटली ने प्रेजेंट किया है। और मैं जानता हूं salman khan जब स्क्रीन पे आते हैं ना यार, वो खुद ही माहौल अलग हो जाता है, सिर्फ सामने उनकी झलक आती है। और जब इस तरीके से आएगी जहां बाप लेवल उनको प्रेजेंट किया गया और उसमें यह बता दिया गया कि salman भाई का रियल में स्टारडम क्या है, तो सोचो कैरेक्टर salman khan का ये जो कैमियो है वो कहां पे जाएगा, आप सोचो, अंदाजा लगाओ। बट एक चीज ये है कि salman भाई इसका जो 3 दिन की शूटिंग कर, करने वाले हैं, आज से ही बताया गया है salman भाई इसकी शूटिंग स्टार्ट कर दी है, 3 दिन की शूटिंग चलेगी और इसको खुद जबरदस्त तरीके से डायरेक्ट करेंगे एटली। और भव्य सेट लगाया गया है, बहुत बड़ा सेट लगाया गया है और इस 3 दिन में मां बहन एक करने वाले हैं यार एटली, कमाल का। लेकिन सबसे ज्यादा एक्साइटमेंट यहां से ये हो जाएगी कि एटली की जो फिल्म आने वाली है एक सिक्स, जिसका नाम अभी कंफर्म नहीं है, उसकी शूटिंग भी बहुत जल्द salman भाई स्टार्ट करने वाले हैं। और 100% एक ही चीज मैं कहता हूं, एटली अगर salman khan को उस तरीके से प्रेजेंट कर गए जिसके लिए salman khan डिजर्व करते हैं, तो 100% मैं बता रहा हूं ये फिल्म जो वो इतिहास बनाएगी, वो हिस्ट्री बनाएगी जो किसी ने सोचा नहीं होगा। और हम उम्मीद कर सकते हैं कि एटली उस लेवल पे salman khan को प्रेजेंट करेंगे ए सिक्स में, समझ रहे हो? तो salman khan का मैं बार बार बोलता हूं ना, भाईजान का रुतबा, जो भाईजान का ऑरा है, भाईजान का जो स्टारडम है, वो कोई भी एक्टर नहीं पा सकता है यार। उनकी एक झलक सबसे अलग, उनको देखने के लिए लोग बेचैन होते हैं। और अगर वो सही डायरेक्टर के हाथ में आ गए और उनको डायरेक्टर ने सही यूज कर दिया, वो थिएटर गवाही देते हैं, इतिहास बनता है और लोग सालों तक याद करेंगे salman भाई के इस कैरेक्टर को भी जो एटली salman khan को प्रेजेंट करने वाले हैं। तो एक्साइटमेंट भाई उसी चीज को लेकर ज्यादा चल रही है। और मैं बहुत ज्यादा इस चीज को लेकर चल रहा था यार कि salman khan को मैं जब देखता हूं तो सोचता यही हूं कि भाई जो आपका स्टारडम है, जो आपकी दीवानगी लोगों के अंदर है, जो क्रेजनेस है ना, वो ओवरलोडेड है यार। और आप जब पर्दे पे आते हो, रियलिटी बताऊं ना, कुछ नहीं दिखाई देता यार, ना कुछ सुनाई देता है, बस सामने salman khan होते हैं और अपने चेहरे पे एक मुस्कान होती है कि salman भाई सामने है। और अगर salman भाई कुछ अजूबी चीज कर जाते हैं, कमाल कर जाते हैं, तो आंख में आंसू भी होता है और खुशी का पूछो नहीं ठिकाना क्या होता है, समझ रहे हो। इसीलिए salman khan के फैंस और हम लोग चाहते हैं salman khan एक अच्छे डायरेक्टर के साथ काम करे ना, तो रियलिटी बताऊं उसके जैसा स्टार कोई है ही नहीं। और मेगा स्टार तो एक ही है, वो है salman khan. सुपरस्टार बहुत होंगे, मैं बार बार बोला, मेगा स्टार सिर्फ एक ही है, वो salman khan. और अगर अच्छा डायरेक्टर मिल जाए तो उससे बेस्ट परफॉर्मेंस कोई एक्टर कर ही नहीं सकता, मैं लिख के देता हूं। आप कितने एक्साइटेड हो इस सिक्स को लेकर हमें कमेंट करके जरूर बताओ। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखना। Okay tata bye bye, see you again.